साई और लवकेश का जगडा हुआ और इसके बाद अर्मान का किया रियाक्शन आया है लवकेश ने माफी भी मांगी साई से और कहा कि जो मैंने मा की गाली दी थी उसके रहे माफी मांगता हूँ लेकिन साई ने बात करने से ही मना कर दिया और कहा कि वो किसी तरहे की माफी देने के मूड में नहीं है लेकिन अर्मार मलिक कृतिका से क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे थे इस फाइट के बारे में अकेले में चली आपको बताते हैं नमस्कार आपके साथ मैं हो दिपिका वैल अगर आपके सब्सक्राइब नहीं किया है तो चली से कार लिजेता की सारी की सारी लेटेस खबरे आप तब कहुचे चल से चल साई गुस्सा हो गए जब उनकी मा को गाली दी गई और लवकेश नहीं गाली दी थी अगर उन्हें रोका नहीं जाता तो शायद लवकेश को पीट देते हाता पाई तक बात पहुच जाती अब ऐसे में अर्मान मलिक कृतिका के साथ बैठे थे जगड़े के बाद तो वो कहते हैं कि साई के अंदर बहुत ताकत है यार मैं बहुत मजबूत आत्मी हूँ लेकिन मैंने जब उसको होल्ड किया हुआ था तब मैंने उसकी ताकत का अंदासा लगा लिया था कि उसके अंदर बहुत ताकत है अगर मैं उसको पकड़ नहीं पा रहा था जबकि मेरे अंदर इतनी ताकत है उनका कहना है कि अगर मैंने नहीं पकड़ा होता तो वो दो-तिन मार भी देता इसके ये मच्छर जैसे हैं उसके सामने तो लव कटारिया के बारे मों ये बात बोल रहे थे कि साई के सामने लव कटारिया मच्छर की तरह है और अगर रोका नहीं जाता मैं नहीं रोकता तो कुछ अगर आज रोका नहीं जाता तो शायद वो कुछ कर देता तो ये बाते चल रही है घर के अंदर और अर्मान मलिक ने लव कटारिया को मच्छर कह दिया है उनकी फिजिक की तूलना मच्छर से की है आपको क्या लगता है कमेंट कर ज़रू बताईएगा